मम्मा मैं कहता था ना लड्डू लगेंगे, आप मेरे इसका मजाक उड़ाती थी। देखा मम्मा, अब मैं ढेर सारे लड्डू खाऊंगा। गोरी कोई जंगल में लड्डू बेचने का काम करती थी। उसका लड्डुओं का काम बहुत अच्छा चल रहा था। गोरी का बेटा जग्गू अपने दोस्त के साथ लड्डू खा रहा होता है। तभी वहां पर टूनी का बेटा कुक्कू आ जाता है। कहता है कुक्कू लड्डू खाएगा? ये मीठा लड्डू है, जरा मुझे भी देना। उल्लू बनाया, बड़ा मजा आया। मैं नहीं देने वाला, चल भाग यहाँ से, पैसे लेकर आ और मेरी दुकान से लड्डू खरीद और खा जितने खाने हैं लड्डू, हम नहीं दे पाएंगे। तो ऐसे कुक्कू रोता हुआ घर पर चला आता है। जब तक कुक्कू अपनी मम्मा के पास जाना है ना, आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो ना। आप सब्सक्राइब नहीं कर दो ना, गंदी मान है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो ना, एक लाइक कर दो, एक प्यारा सा कमेंट कर दो, प्लीज कर दो ना। वो अपनी मम्मा से कहता है मम्मा मुझे भी लड्डू खाने, मेरे सारे दोस्त लड्डू खा रहे हैं, मुझे भी बेसन के लड्डू खाने हैं, बहुत अच्छे लगते हैं मेरे को। अरे बेटा आप बिल्कुल परेशान मत हो, इस बार का किराया दे के जो पैसे बचेंगे ना आपके लिए ढेर सारे लड्डू ले आऊंगी। अच्छा मम्मा पक्का ले आओगी ना? हाँ मैं लड्डू ले आऊंगी बेटा। टूनी तो हर महीने अपने बेटे को झूठी दिलासा देती थी क्योंकि उनका घर पर अच्छे से गुजारा भी नहीं चल पाता था। बहुत लोग तो किराए से रहते थे। टूनी अपने बेटे को समझा बुझा देती है, उसका बेटा सो जाता है। रात को कुक्कू के सपने में एक जादुई पेड़ आता है। वो कहता है कुक्कू आप बहुत अच्छे हो, मुझे आपकी सारी परेशानियां पता हैं। आप अगले दिन नदी के किनारे जाना, वहां पर आपको एक जादुई पेड़ मिलेगा, वहां से आप फूल तोड़ना और उन फूलों को अपने बगीचे में लगाना, उससे आपको जादुई लड्डू मिलेंगे। क्या सच में अंकल पेड़, मुझे लड्डू खाने को मिलेंगे? आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसा कुक्कू बड़बड़ा रहा था। उसकी माँ कहती है बेटा क्या सपने में देख रहे हो, कल मैं सुबह अपनी मम्मा को बताऊंगा। कुक्कू ऐसा कहता है। अगली सुबह कुक्कू उठता है और कहता है मम्मा नदी के किनारे चलो ना, वहाँ एक जादुई पेड़ है। उसकी मम्मा कहती है बेटा ऐसे पेड़ों पर लड्डू नहीं लगते हैं, अगर पेड़ों पर लड्डू लगते ना बेटा तो सभी उन्हें तोड़कर खा लेते और फिर कोई भी मिठाई नहीं बनाता। अरे मम्मा अब चलो ना। कुक्कू ऐसा जिद करता है। फिर वो अपनी मम्मा को लेकर नदी के किनारे पहुंचता है। उसकी मम्मा देखती है अरे बेटा यहाँ तो सच में भी एक पेड़ है। कुक्कू कहता है मैं ना कहता था मम्मा। उसके बाद वो लोग उस पेड़ के फूल तोड़ लेते हैं और उनके बीज निकाल कर अपने घर के बगीचे में लगा लेते हैं। कुक्कू बड़े आराम से पानी दे रहा था, अरे मेरा बेटा भी ना। उसके बाद अगले दिन वो लोग देखने आते हैं, उसके बीजों में से पौधा निकल आता है। टूनी ये देखती है अरे सच में ये पौधा तो बड़ा हो रहा है। कुक्कू मैं ना कहता था ना मम्मा इस पौधे से लड्डू निकलेंगे, आप देख लेना, फिर आप उन लड्डुओं को बेचकर हमारे लिए एक नया घर ले लेना और मैं अपने दोस्तों को ढेर सारे लड्डू खिलाऊंगा। ठीक है बेटा। उसके बाद वो लोग नदी के किनारे पानी पीने जाते हैं। वहाँ पर कुक्कू अपने दोस्त जग्गू को देखता है, कहता है जग्गू देखना मेरे घर पर भी एक पेड़ लगा है, उसमें ढेर सारे लड्डू आएंगे, देख लेना, अब मैं भी लड्डू खाया करूंगा। मम्मा देखो ना ये पागल हो गया है कि हमारे साथ कॉमेडी कर रहा है। लड्डू का भी कहीं पेड़ होता है। देखकर गोरी और जग्गू तो बहुत ज्यादा हंसते हैं पेट पकड़कर। लेकिन टूनी अपने बेटे को समझाती है बेटा ऐसे ही किसी को नहीं बताते ना, शांत हो जाओ ना, वो आपके जादुई लड्डू का पेड़ है, आप क्यों बता रहे हो। सॉरी मम्मा।
मैं नहीं बताऊंगा। उसके बाद कुक्कू और टूनी घर पर आते हैं तो टूनी देखकर चौंक जाती है, अरे सचमुच ये पेड़ तो बड़ा हो गया, इसमें तो लड्डू लगे हैं यार, बेटा देखो ना लड्डू लगे हैं। मम्मा मैं कहता था ना लड्डू लगेंगे, आप मेरे का मजाक उड़ाती थी। देखा मम्मा, अब मैं ढेर सारे लड्डू खाऊंगा और आप इन लड्डुओं को बेचकर हमारे लिए अच्छा सा घर ले लेना, ठीक है बेटा। टूनी बहुत ज्यादा खुश होती है। कुक्कू मजे से लड्डू खाता है। वो कहती, टूनी कहती है बेटा जरा चेक करो, ये लड्डुओं का स्वाद वैसा ही है ना। कुक्कू एक लड्डू चेक करता है, मम्मा ये तो बहुत मीठा है, ये तो बहुत अच्छा लड्डू है, आ मजा आ गया, मजा आ गया लड्डू। टूनी अपने बेटे को लड्डू खाते हुए देखकर बहुत ज्यादा खुश होती है और वो भी लड्डुओं को खाती है। धीरे धीरे वो लड्डुओं को बेचने लगती है, उनके दिन सुधर जाते हैं, वो उन लड्डुओं से बहुत ज्यादा अमीर बन जाते हैं। जादुई पेड़ ने उनकी बहुत ज्यादा मदद की, उन्हें ढेर सारे लड्डू खाने को और बेचने को दिए। जब से टूनी की लड्डुओं की दुकान हुई ना, मेरी तो दुकान पे कोई आता ही नहीं है। तो गोरी ऐसा कहती है। वो सारा दिन अपनी दुकान पर मक्खियां मारती रहती थी और टूनी बढ़िया मजे से अपने लड्डू बेचती थी और हंसी खुशी अपना जीवन बिताती थी।